हेलो गाइस, आप सभी का welcome है Vaishnavi Village food में। आज मैं लेकर आया हूँ एक झटपट asan tarika se banne वाली। तो यहाँ पे हींग, ज़ीरा, तेज़पत्ता एंड बड़ी इलायची, प्याज लम्बा कटा हुआ, अदरक, हरी मिर्ची, लहसुन, सारी सब्जी को मैंने अच्छे से साफ़ कर लिया, गोभी, आलू एंड मटर एंड baigan को। तो तेल अच्छे तेल गरम हो गया तो जीरा, तेज़पत्ता डाला, बड़ी इलायची, इसको दो एक मिनट तक रोस्ट होने देंगे। साथ में लहसुन डालेंगे और अदरक डालेंगे, साथ में ही प्याज डालेंगे। इसको दो मिनट तक हाई फ्लेम पे एकदम चलाते हुए मिलाएंगे। और इसको मतलब अच्छे से मैंने लंबी लंबी सारी सब्जियां इसलिए काटी कि अच्छी मतलब देखने में एंड सूखी सब्जी बना रहा है इसलिए। तो यहाँ पे हरी मिर्ची को भी मैंने लंबी साइज में काटा था, वो भी डाल देंगे। प्याज हल्का सॉफ्ट हो चुका है, साथ में ही डालेंगे मटर के दाने और मटर हरी मिर्ची को भी हम दो तीन मिनट तक पकाएंगे। दो मिनट के बाद हम गोभी एंड आलू को डाल देंगे और इसे भी हम अच्छे से मिला देंगे। ऐसे चलाते हुए साथ में ही baigan डाल साथ में ही baigan डालेंगे और baigan को सारी सब्जी को एक साथ हम अच्छे से मिलाएंगे। सब्जी को हम चलाते हुए दो तीन मिनट तक फ्राई करने के बाद अब इसमें हल्दी नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार। हल्दी नमक को हम अच्छे से मिला देंगे ताकि मिल, मिल जाए। यहाँ पे देखिए हल्दी नमक को हमने मिला दिया है। तो एक प्लेट से इसको हम ढक देंगे, गैस को मद्दा कर देंगे। मध्य आंच में इसको पाँच मिनट तक पकने देंगे। पाँच मिनट बाद देखेंगे कि अपनी सब्जी पकी हुई कि नहीं पकी। तो यहाँ पे देखिए सब्जी अपने आधे पक चुकी है और अब इसमें डाल देंगे हम कटा हुआ टमाटर, जिसको मैंने लंबे लंबे पीसेस में काटा है, और इसको हम मिला देंगे सारी सब्जियों में और हल्का सॉफ्ट होने तक इसमें पकाएंगे। तो इसमें डालेंगे एक चमची धनिया पाउडर, लाल मिर्ची पाउडर, गरम मसाला और सारे मसाले को हम अच्छे से मिला देंगे। तो यहाँ पे मैंने सारे मसाले को अच्छे से मिला दिया है और चलाते हुए इसको हाई फ्लेम पे हम पकाएंगे ताकि मसाला अपना अच्छे से पक जाए।
तो यहाँ पे सब्ज़ी एकदम परफेक्ट मसाला में अच्छे से मिक्स हो चुका है सब्ज़ी में। तो यहाँ पे सब्ज़ी को हमने मसाले में अच्छे से मिला दिया है और सब्ज़ी पक के तैयार हो चुकी है बनकर। तो हम गैस को कर देंगे बंद और इसे हम पूड़ी पराठे के साथ, किसी रोटी के साथ, किसी जिसके साथ आपको पसंद हो आप उसके साथ सर्व कर सकते हैं, खा सकते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।